हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एजुकेशनल ग्रुप ऑफ उत्तराखंड में। मैं आपके लिए दोस्तों हिस्ट्री के नोट्स लाया हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही मेहनत करके बनाए गए हैं दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। और मैं सीधा वीडियो स्टार्ट करने जा रहा हूँ। बस एक चीज़ आपको बताऊँगा कि यदि वर्तनी अशुद्ध मिले तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा दोस्तों। बहुत मेहनत से नोट्स बनाए गए हैं, प्लीज़ दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फैक्ट ये है कि या तो मैं आपको समझा ही सकता हूँ या आपको नोट्स के ज़रिए पढ़ा सकता हूँ। तो आप लोग कमेंट करें क्या किया जाए। या तो मैं आपको पेपर पे सारा समझा सकता हूँ कि कहाँ से क्या होता है, कहाँ से बार्थोलोम्यू डियास कैसे कैसे गया, आपका क्या बोलते हैं, उसके बाद ये वास्को डी गामा जी आए, उसके बाद कोलंबस कहाँ से कैसे वो केप ऑफ गुड के होप के बाद यूएस से मुड़ गया, मैप के थ्रू बता सकता हूँ, या तो मैं आपको नोट्स ही प्रोवाइड कर सकता हूँ। ओके गाइज, और जो इन नोट्स को एज आ मतलब फ़ोटो चाहता है, एज आ मतलब वो चाहता है कि पीडीएफ फॉर्म में, तो गाइस आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको सेंड कर दूंगा। ओके, शुरू करते हैं। टॉपिक है कंपनियां व्यापार से सियासत तक, जब यूरोपियन कंपनी भारत आती है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें क्रम पता होना चाहिए। ओके गाइस, भारत में आने वाले विदेशी कंपनियों का सबसे पहले तो हमें क्रम पता होना चाहिए। लोग हमारे मन में ये भ्रम है कि पुर्तगाली के बाद अंग्रेज आए, नहीं दोस्तों। हाँ, फैक्ट ये है कि पुर्तगाली के बाद अंग्रेज इस्टेब्लिश्ड हुए, लेकिन पहले भारत में पुर्तगाली के बाद डच आए, तब अंग्रेज आए, तब डेनिश आए, तब फ्रांसीसी आए, तब स्वीडिश आए। आपको याद होना चाहिए गाइस कि पुर्तगाली चौदह सौ अट्ठानवे में जब वास्को डी गामा आते हैं, डच 1602 में अपनी कंपनी की स्थापना कर देते हैं यहाँ, अंग्रेज 1605 में आते हैं। याद रखिए, वैसे तो आते हैं 1608 में जैसे कैप्टन हॉकिंस, लेकिन 1605 में इनके आगमन की स्थिति आ जाती है। वैसे तो सबसे पहले जो अंग्रेज आता है वो जॉन मिडन हॉल आता है पंद्रह सौ सत्तानवे में, पंद्रह सौ सत्तानवे में। और 1608 में कौन आता है दोस्तों? कैप्टन हॉकिंस जेम्स प्रथम का राजदूत। और उसके बाद कौन आता है? तो डेनिस आते हैं सोलह में, फ्रांसीसी आते हैं चौंसठ में, सोलह सौ। तो गाइस ये हम पढ़ते रहेंगे। देखिए आप, जो पुर्तगाली होते हैं दोस्तों, ये कंपनी बनाते हैं एस्तो द इंडीज, एस्तो द इंडीज या एस्तो द इंडिया आपको कहीं कहीं मिलेगा। पुर्तगाली कंपनी नाम क्या है? एस्तो द इंडीज। सीधा सीधा परीक्षा में एक नंबर का आएगा कि जो पुर्तगाली कंपनी भारत में आई उस कंपनी का नाम क्या था, उस एम्पायर का नाम क्या था, तो उसका था दोस्तों एस्तो द इंडीज। मध्यकाल में व्यापार के दो मार्ग विकसित हुए थे, कौन से? फारस की खाड़ी और लाल सागर। ओके गाइस, जहां मुझे लगेगा इंपॉर्टेंट है समझाने लायक, मैं वहीं समझाऊंगा दोस्तों। फारस की खाड़ी का व्यापार अरबों के हाथ में था और यह व्यापारी यूरोपियों के लिए सबसे लाभकारी था। यह व्यापारी यूरोपियों के लिए सबसे लाभकारी था।
जबकि लाल सागर का हक वेनिस इटली के हाथों में था, जो यूरोपियों के लिए कम लाभकारी था। चौदहवीं शताब्दी में यूरोप महाद्वीप के दो प्रमुख व्यापारी, व्यापारिक देश थे, स्पेन व पुर्तगाल। होता क्या है दोस्तों, स्पेन और पुर्तगाल दो व्यापारिक देश थे। भले ही आप देख सकते हैं यहाँ पे पुर्तगाल स्पेन का उपनिवेश था, किंतु फिर भी वह गतिविधियों में सक्रिय रहता था, व्यापारिक गतिविधियों में सक्रिय रहता था। यूरोपवासी भारत तथा दक्षिण पूर्व एशिया देशों से अधिकांशतः मसालों का व्यापार करते थे, जो ठंडी के दिनों में मांस की उपयोगिता बढ़ाने में काम आता था। दोस्तों, आपने सुना होगा उत्तराखंड में एक जनजाति है जाड़ भोटिया, तो वो क्या करती है, वो जब जैसे वो छः महीने ऊपर रहती है पहाड़ों पे, नीलांग कोपांग साइड, माणा में भी बहुत जगह रहती है, पिथौरागढ़ में भी ऊपर पहाड़ों में रहती है, तो वे अपने लिए मीट छः छः महीने पहले ले लेती है। तो दोस्तों उसमें वो मसाले ले जाते हैं, मसाले लगाते हैं उसमें, वो मसाले लगाते हैं तो इससे क्या होता है, मीट की उपयोगिता बढ़ जाती है। वे पाँच पाँच महीने छः छः महीने भी मीट खराब नहीं होती है। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद दोस्तों चौदह सौ तिरपन में, 1453 में अरबों ने तुर्की की राजधानी कुस्तुनतुनिया पर अधिकार कर लिया, जिस कारण यूरोप वासियों को नए व्यापारिक मार्ग खोजने के लिए मजबूर होना पड़ा। क्या होता है दोस्तों, चौदह सौ तिरपन में अरब जो होते हैं वो तुर्की की राजधानी कुस्तुनतुनिया पर अधिकार कर लेते हैं, जिस कारण उन्हें मतलब किन्हें यूरोप वासियों को नए व्यापारिक मार्ग खोजने के लिए मजबूर होना पड़ता है। ओके गाइस, स्पेन के राजा कौन थे? हेनरी सेवंथ। कौन थे ये नोट कर लीजिए आप। स्पेन के राजा हेनरी सेवंथ ने मैड्रिड, स्पेन की राजधानी है, में एक नाविक स्कूल, में एक नाविक स्कूल खोला, जिसका नाम था the navigator school. Navigator school कब खुला? चौदह सौ तिरपन के आसपास। किसने खोला? हेनरी सेवंथ। कौन थे? स्पेन के राजा। स्पेन की कैपिटल मैड्रिड सीधे सीधे आता है। और दिशा सूचक यंत्र और नक्षत्र यंत्र की सहायता से लंबी लंबी सारणियां तैयार की, जो व्यापारिक मार्ग में सहायता करती थी। दोस्तों बहुत बेसिक बेसिक चीजें लिखी है इसमें, अब बहुत डीप में भी लिखा है। आपको यदि आप इसे पढ़ते हैं तो आपको और कहीं पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसके बाद दोस्तों नाविक स्कूल, नाविक स्कूल के छात्र बार्थोलोमियो डियाज पहले पुर्तगाली व्यापारिक यात्री थे जो अफ्रीका के दक्षिणतम बिंदु केप ऑफ गुड होप तक पहुंचे थे। दोस्तों क्या होता है, जो बार्थोलोमियो डियाज इस विद्यालय के पहले ऐसे छात्र थे, पहले ऐसे छात्र ये द नेविगेटर स्कूल से पढ़े हैं। और जब ये यात्रा के लिए शुरू होते हैं दोस्तों तो एक केप ऑफ गुड होप, ये दोस्तों मैप मैं ढंग से पूरा दिखा नहीं पाऊंगा आपको, वीडियो में कवर नहीं होगा, लेकिन ये देखिए स्पेन फारस से होता हुआ दोस्तों, ये देखिए इधर से आता हुआ दोस्तों केप ऑफ़ गुड होप तक आता है। कहाँ तक आता है दोस्तों? केप ऑफ़ गुड होप तक। जबकि जो वास्को डी गामा होता है वो केप ऑफ़ गुड होप से भी आगे इधर आ जाता है, उसके बाद उसे अब्दुल मानिक मिलता है, वो यहाँ यहाँ जाता है, वो आपको मैं स्टोरी सुनाऊँगा। ठीक है दोस्तों, बार्थोलोम्यू डियाज आ गया, वो केप ऑफ़ गुड होप तक आ गया, उसके बाद उसे रास्ता का पता नहीं चलता है, वह वापस चले जाता है। ओके गाइज, इसके बाद क्या होता है दोस्तों, चौदह सौ अट्ठानवे में कौन आता है दोस्तों? वास्को डी गामा जी। तो क्या होता है, जब वास्को डी गामा आता है तो वास्को डी गामा को खुद रवाना करने के लिए, खुद रवाना करने के लिए कौन आता है? हेनरी सेवंथ उसे स्पेन से रवाना करता है। वो इधर से आता आता है दोस्तों वास्को डी गामा, वो विक्टर जहाज में आता है। नोट कर लीजिएगा कि वो किस जहाज में आया था, वो आया था विक्टर नामक जहाज में। और वो केप ऑफ गुड होप के आगे जब वो आता है नब्बे दिन की यात्रा के बाद, तो उसे मॉरिशस में अब्दुल मानिक, एक गुजराती वो मिल जाता है व्यापारी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों वहाँ आगे बढ़ता है और जब वह पहुँचता है भारत तो वह कपक्का डाबू बंदरगाह में पहुँचता है। प्रश्न आता है कि कौन से बंदरगाह में उतरा था वास्को डी गामा, तो वो कपक्का डाबू बंदरगाह में। और इस समय कहाँ ये स्थिति, यह है जैमोरिन, ये है कालीकट में। और कालीकट में कौन है राजा? जैमोरिन। पहुँचा कब है? बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे। अब हम देखेंगे दोस्तों भारत की स्थिति। पूछ लिया जाता है जब यूरोपियन कंपनी पुर्तगाल का आगमन भारत में हुआ तो भारत की स्थिति क्या थी? गाइस I am sorry अगर जल्दी जल्दी हो रहा हो। गुजरात में देख सकते हैं आप मोहम्मद बेगड़ा। गुजरात में कौन थे दोस्तों? मोहम्मद बेगड़ा। दिल्ली में कौन थे? सिकंदर लोदी। विजयनगर साम्राज्य में कौन थे दोस्तों? नरसिंह सुल्लाव। कौन थे? Narsingh Sullav. I am sorry for कि यदि कोई मैंने वो मिसप्लेस किया हो डिस्टिंक्शन, तो गाइस ये ध्यान ना दीजिए आप, बस आपको योर मेन मोटिव होना चाहिए कि भाई हमें पढ़ना है, किसी की गलती निकालने से अच्छा उसकी पॉजिटिव चीजें देखें। ओके गाइस, गुजरात में कौन था? मोहम्मद बेगड़ा। दिल्ली में कौन था? सिकंदर लोदी। और विजयनगर साम्राज्य में था नरसिंह सुल्लाव। और बीजापुर में कौन था दोस्तों? यूसुफ आदिल शाह। क्या बताया आपको दोस्तों शुरू से? चौदह सौ तिरपन में कुस्तुनतुनिया पर अरबों ने आक्रमण कर लिया, जिस कारण यूरोप वासियों को क्या करना पड़ा? नए व्यापारिक खोज मार्ग खोजना पड़ा। राजा हेनरी सेवंथ ने तब द नेविगेटर स्कूल की स्थापना की और दिशा सूचक यंत्र की वह लंबी लंबी सारणियाँ तैयार करता गया। जो व्यापारिक मार्ग में सहायता आती थी उस टाइम कोई डायरेक्शन कंपास वगैरह कुछ नहीं होते थे। नाविक स्कूल का जो छात्र था बार्टोलोमियो डियाज, वो केप ऑफ गुड होप तक आता है। हाँ दोस्तों, प्रश्न आता है केप ऑफ गुड होप किसने खोजा? तो ये खोजा था बार्थोलोमियो डियाज ने। ओके गाइस, बार्थोलोमियो डियाज ने खोज दिया। उसके बाद क्या होता है चौदह सौ बयानवे में, हाँ एक पॉइंट है कि उसके बाद जो दूसरा होता है वो चौदह सौ बयानवे में कोलंबस, आपने सुना होगा कोलंबस। कोलंबस भी उसी विद्यालय का होता है, वो भी रवाना होता है, लेकिन वो भी क्या होता है दोस्तों, केप ऑफ गुड होप से वह दूसरी तरफ मुड़ जाता है, वह दोस्तों इधर के लिए मुड़ जाता है, इस साइड के लिए, और इसीलिए वह यूएसए पहुँच जाता है। यूएसए की खोज किसने की दोस्तों? कोलंबस ने। लेकिन उसका नाम किसके नाम पे पड़ा? उसका नाम पड़ा था दोस्तों अमेरिगो वेस्पोपेस्टो के नाम पे, माफ कीजिएगा वेस्पोपेस्टो अमेरिगो के नाम पे अमेरिका के नाम पड़ा।
ठीक है दोस्तों, ये तो मैंने आपको बता दिया है, चौदह सौ बयानवे में कोलंबस ने अमेरिका की खोज की, लेकिन नाविक छात्र के स्कूल मतलब ये थे जो वैसे वैसे तो अमेरिका के नाम पर अमेरिका नाम पड़ा। जल मार्ग से भारत आने वाला पहला पुर्तगाली वास्को डी गामा था। याद रखिए दोस्तों, जल मार्ग से तो बार्थोलोम्यू डियाज भी आया था, परंतु वह भारत नहीं पहुँचा था, वह कैप ऑफ गुड होप से वापस चले गया था। इसके बाद क्या होता था दोस्तों, ये चौदह मई, बीस मई माफ के बाद, बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे को नब्बे दिन की यात्रा के बाद गुजराती पथ प्रदर्शक गाइडर था ये और व्यापारी भी था, अब्दुल मानिक की सहायता से भारत के पश्चिम तट के कालीकट तट के कपक्का डाबू बंदरगाह, किसमें दोस्तों, कपक्का डाबू बंदरगाह पर पहुँचा था। वास्को डिगामा के भारत पहुँचने पर भारत की स्थिति, दोस्तों प्रश्न सीधा सीधा बन जाएगा कि भाई दिल्ली में इब्राहिम लोदी था, गुजरात में किसी को भी डाल सकते हैं, विजयनगर में कृष्ण देवराय को डाल देंगे, बीजापुर में किसी और शासक को डाल देंगे। तो दोस्तों हमें हूबहू याद रखना है एग्जैक्ट। दिल्ली में कौन था? सिकंदर लोदी। प्रश्न आता है सुमेलित कीजिए। गुजरात में था मोहम्मद बेगड़ा, विजयनगर में था नरसिंह सुल्लाव, बीजापुर में था यूसुफ आदिल शाह, जबकि कालीकट जहाँ वे उनका आगमन हुआ था वहां पे थे जैमोरिन, वहां पे था जैमोरिन का शासक जिन्होंने वास्को डी गामा का भव्य स्वागत किया था। जबकि यहाँ पूर्व से जब आ गया वास्को डी गामा तो क्या होता है, जबकि यहाँ पूर्व से व्यापार कर रहे अरबों ने उसका विरोध किया। वास्को वास्को डी गामा ने भारत और पूर्वी एशिया देशों से व्यापार किया, मुख्यतः काली मिर्च का। अब हम डायरेक्ट दोस्तों बीच का पार्ट इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, सीधे आ गए हैं कि वास्को डी गामा ने भारत और पूर्वी एशियाई देशों के साथ काली मिर्च का व्यापार किया। जब इसे यूरोप में बेचा गया, होता क्या दोस्तों, यहाँ काली मिर्च और मसाले ले आता है भारत से, बीच में इसकी आधे से ज्यादा बोरियाँ समुद्र में गिर जाती है। तो फिर भी जब ये लेके जाता है कुछ बचा कुचा, तो ये देखता है कि जो इसने फॉर एग्जाम्पल एक रुपए में मसाला खरीदा था, वो ये साठ रुपए का बेचता है, साठ गुना लाभ होता है, जिसे देख अन्य पुर्तगाली व्यापारियों को भी प्रोत्साहन मिलता है। ठीक है गाइस, प्रोत्साहन मिलता है। पुर्तगाली शासकों द्वारा व्यापारी व्यापार को प्रोत्साहन दिया गया और पुर्तगाली सामुद्रिक साम्राज्य को एस्तो द इंडीज नाम दिया गया। अब जो आया है वो एस्तो द इंडीज है। ओके गाइस, कंपनी जो आई थी वो क्या बताई थी, एस्तो द इंडीज मैंने आपको शुरू में बता दी थी, लेकिन वो कब आती है, जब पुर्तगाली शासक, जब वास्को डी गामा वहां चले जाता है, बेचने लगता है, और जब वहां से तब पुर्तगाली जो साम्राज्य शासक होता है वह प्रोत्साहित हो जाता है इससे और अपने बंदों को भेजता है यहाँ किस कम, किस किस नाम से कंपनी को, एस्तो the Indies. Vasco da Gama के बाद 1500 ईस्वी में याद रखिएगा दूसरे आने वाले जाते थे पेड्रो अल्ब्रेस कैब्रियल। कौन थे दोस्तों? पेड्रो अल्ब्रेस कैब्रियल। ये बाकी नीचे राखी मात्रा आएगी। वास्को डी गामा के बाद 1500 ईस्वी में पेड्रो अल्ब्रेस कैब्रियल भारत आया, जिनकी कोई विशेष उपलब्धि नहीं थी। ओके, कुछ भी नहीं थे। उसके बाद पुनः 1502 में वास्को डी गामा भारत आए और उन्होंने कोचिन में 1503 में पहली फैक्ट्री की स्थापना की। कम से कम तीन से चार प्रश्न बन गए दोस्तों इसी से। कब आए वास्को डी गामा? 1502 में।
उस कहाँ है दूसरी बार? कोची में। फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई? पुर्तगालियों की पहली कोची में। कब हुई? 1503 में। इसको तो आप नोट कर दीजिए। पुनः 1502 में वास्को डी गामा भारत आता है और कोचीन में 1503 में पहली पुर्तगाली फैक्ट्री की स्थापना होती है। अरब और वेनिस के व्यापारियों से प्रतिस्पर्धा मतलब कंपटीशन करने हेतु वास्को डी गामा ने अपनी व्यापार नीति में निम्न परिवर्तन लाए। कौन कौन से परिवर्तन लाए दोस्तों देखेंगे। व्यापार गवर्नर के माध्यम से होंगे, व्यापार गवर्नर के माध्यम से होंगे, व्यापार सशस्त्र होंगे। सशस्त्र होंगे मतलब कि कहीं पे आर्म्स उठाने पड़े तो कोई दिक्कत नहीं। गवर्नर को प्रत्येक तीन साल बाद बदला जाएगा, गवर्नर को प्रत्येक तीन साल बाद बदला जाएगा। ओके गाइस, क्लियर हो गया होगा आपको कहाँ से हमने शुरू किया था। बार्थोलोम्यू डियास से शुरू करते हैं, बीच में कोलंबस आता है, उसके बाद वास्को डी गामा आता है, उसके बाद पेड्रो अल्ब्रेस कैब्रियल आता है दोस्तों। आपने हुबहू याद रखना है दोस्तों ये। इसके बाद हम पढ़ेंगे दोस्तों अल्मीडा पढ़ेंगे, इसकी ब्लू वाटर पॉलिसी पढ़ेंगे, अल्बुकर्क पढ़ेंगे जो कि वास्तविक संस्थापक माना जाता है कि कैसे इसने बीजापुर के यूसुफ आदिल शाह को मारा, हटा दिया था। तब 1515 में ये हरमूज पे वो करता है। नौसैनिक शक्ति इसके समय पे बहुत आगे आ चुकी थी दोस्तों। इसके बाद हम आगे पढ़ते जाएंगे, देखेंगे आप पुर्तगाली कोंकण तट से कैसे कैसे ये भारत के अलग अलग क्षेत्रों से व्यापार करते थे। कोंकण तट से काली मिर्च, अदरक, हल्दी, चंदन, मालाबार तट से और साउथ ईस्ट एशियन कंट्री से लौंग, केसर व अन्य। तो गाइस मतलब यदि आप साथ देंगे तो मज़ा आ जाएगा आपको पढ़ने में। गाइस इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बहुत मेहनत से बनाया है। Thank you guys, thank you so much.